हुआ है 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 कैसे हैं आप सब मैं बहुत ही बढ़ी है एंड आई होप आप लोग भी काफी अच्छे होंगे है सो आज की वीडियो यार मैं फार्मसी लेकर के नहीं आया हूं फार्मसी इन दा सेंस कोई इस वीडियो में कॉल से लेटेड अपडेड नियोज कॉल रिव्यूज और बहुत कुछ ऐसा कुछ नहीं होने बाले मिट टैग लाइन है ना है गाइज वाट्स अप अमर्सिंग अ अगर फार्मसी ही नहीं होगा तो क्या होगा और यह यूट्यूब चैनल जब मैंने खोला था तब मैं फार्मसी के सेकंड एर में था कोविड के टाइम पे और आज लगभग में फार्मसी कंप्लिट हो चुकी है लाइक एक गजाम और बचा है और खीस्तान के वो भी निका लोगा जैसे मैंने बाकी के साथ सेमिस्टर और तीन एक्जाम निकाल लिया है एक एक ग्जाम भी एक दिन पहले पढ़के हो जाएगा और आई होब पॉजिटिव रिजल्ट आई इड़ सेमिस्टर का और उसको मैं भी पास कर लूँ जैसे सब लोग कर लेते हैं लेकिन के था कि भाया में को कुछ नहीं मिल रहा मैं बीफाम कर लूँ भी फाम कैसा कोर्स है पाकिसाब के इसे मतलब लोग इंटरस से नहीं जब कुछ नहीं मिल रहा तो आ रहे हैं और एक यही रिजन है जिसकी वज़़ा से बीफाम में आज हजारों बच्चे हैं जो कि सिर्फ लेते हैं और चले जाते हैं और एक यही रिजन है जिसकी वज़़ा से बीफाम ग्रेजुएट स्टुएट जो कि प्रफेशनल है कोर्स है वो खाली बैठा है आज में प्लेस्मेंट की बात करूं तो बीफाम के बच्चे को जो प्लेस्मेंट मिलती है वो है बारह से पंद् क्या सकते हैं मैं डिस्टे डिस्रिस्पेक्ट बिल्कुल नहीं कर रहा हूं किसी भी कोर्स की किसी भी फिल्ड की किसी भी ऑपरशनिटी या किसी भी करियर की एमर की जोब हो पी एसार की जोब प्रस्टन सरी जिस्टर्च या फिर कुछ भी रिपरजेंटेटिव प्रस्टन रिपरजेंटेटिव तो मैं बस यह करना चाता हूं कि यार बंदे ने बीफाम किया है चार साल तक और उसको तुम बाराजार रुपे की नौकरी दे रहे हो अर आगे चल करके काम क्या कर रहा है एक एक दोक्टर के पास जा रहा है और उससे बोल रहा है कि भाईया आप हमारे कंपनी की दवायए खles Vallahi और वही डाक्टर उसको ऐसा कर रहा है कि वह अपनी अपने अपना कर समझ रहे है उसको बोल रहा है चार गंटे बाहर बैठो मैं भी बीजी हूं मैं आज फ्री नहीं हूं कल आना वो बंदा जो बाहर बैठा है उसने भाई भी फाम कर रखी है प्रोफेशनल कुर्स और वो कंपनी को रिपर्जेंट करने के लिए आया है कि पास इसलिए उसको मैडिकल रिपर्जेंटेटिटिव कहते हैं और वो अपनी दव और यही अगर मैंने कि बाद करूं तो एम फांअब वालों को भी इतनी अच्छी कि जोप नहीं मिलने पातहां कि पैकेज नहीं मिल पाता है रहा गञे them जुनूंदे हैं like fuss दर्विप में कैसे पात करें करphones एक स्टूद्टेंट्स ऑमें प्रइट भी ओगा वह का मैरे को मां, यह कुली पांस लागः मेरे क THATSनी मिलसा का निकला है कि इक बच्चे कई की सम्साल कि इतंड बाकी जो 69 पच्चें प्थे उन का वह उन्हेंकाऎ49 ने, इसमी आसे क्या क्या हुआ घ्रव मां नहीं थैं ऊंब। मानता हूं लग फेक्टर बहुत बड़ा काम करता है यार प्लेस्मेंट हो चाहे एंटरेस्ट एक्जाम हो चाहे कुछ भी हो ठीक है बट यार मैं अपनी वीडियो से बस ये बताना चाहता हूं कि अगर आपको बीफा में इंटरेस्ट नहीं है तो प्लीज इसके अंदर मत आओ अगर आप आ रहे हो तो चार साल ऐसा करो कि वो एक बच्चा ना निकले बल्कि वो एक साथ स्टूडेंट के साथ स्टूडेंट कुछ ना कुछ डिजर्विंग प्लेस्मेंट लेके जाए एक प्रोफेशनल कोर्स हम बीफाम कर रहे हैं तो हमें बीटेक वाले स्टूडेंट के तरह ट्रीट किया जाए उस तरह के पैकेज दिया जाए हमने अपनी रिस्पेक्ट खुद खराब कर रखे क्योंकि चार साल हमें पढ़ना तो है बस किसके लिए डिगरी के लिए क्यों करें हम इस बस बीफाम के पाद हमें जोब क्यों नहीं मिलती है सोचे कभी आपने यह मिलती भी हो तो हमें पे 16,000, 17,000, 18,000 रुपे की जोब क्यों करें मेरा फ्रेंड बीटेक से किया था बीस लाग का पागज उठा रखा है बीस लाग समद रहो सब कुछ काट पीड के अगर महीने के भी उसको मतलों साल की 16,000 लाग आ जाते हैं उसके बार लाग आ जाते हैं तो एक सवाल लाग महीने के कहीं नहीं गए और इतने का हमें पता है यह ली पैकेज मिल रहा है एक साल का और उसे एक महीने का फीस दोनों ने बराबर भड़ी है भाई डेल लाग रुपे पर यह तो ऐसा क्यों हो रहा है एक यही रीजन है फर्स्ट याद है मुझे अपने कॉलेज का जब मेर से इंट्रोडक्शन मेर चूस करी है मेरा जो जैनिवन रिजन था मैंने बता दे लेकि मेरे पीछे जो 40 बच्चे 45 बच्चे थे उन्होंने पता क्या बोला नीट नहीं हुआ इसलिए फार्मसी चुनिया नीट नहीं हुआ इसलिए फार्मसी चुनिया और मैक्सिम इस्ट्रोइंट का जवाब यही पार शुद्ध ता होगे चॉइस वाइस सब का आंसर बाइस था है जब कंपनी आ रहे हो और उनको पता लग जाएगा नैकि तुमने यह कोर्स जो कर रहे हो वह अपने मद से नहीं कर रहे हो या फिर जो तुमने कोर्स किया है डिगरी हासिल करिया है वो एक्जाम से एक दिन पहरे पढ़ करके करिये है तो ओफर यही करेंगे लेना है लो नहीं लेना मतलो एम फार्म कर लो कि जा से जादा दो सल और लगा लोगे तीन लाक रुपे फीस लगा लोगे कॉलेज में उसके बाद क्या होगा पंद्रा बीस जार रुपे सालरी और बढ़ जाएगी तीज बरतीस तक हो जाएगी मैं यहीं कहते हैं कि अगर आप फार्मसी में आ रहे हो तो बाकी सब को छोड़ दो क्योंकि नीट इसके साथ नहीं होने वाली क्योंकि में पास अभी भी कई वैस्चों का मैसेज आ रहा है क quézaman कर सकता हैं यह सकती हो यह सणाय को और यह सीनयुश्य और बना रहा ना तो मैं सही कहा हुआ हूं आज जैसे बीकियूण स्थाउट और यह वैसी बस भी फार्म है क्टूण्ट रहे जाएंगेropri अब आए ँछम्णने पने और सच में मिंडें नहीं कर रखा हैं जौ आप तो थोड़ा इस पर ध्यान देने की ज़रुवत है और अगर आप भी फाम चूज कर रहे हो तो प्लीज से लिए उसको पढ़ना वरना प्लीज इस फ्रीड में मताना मैं खुद को और मेरे साथ में जितने भी इस चैनल पर जुड़े हुए हैं मेरे सारे सब्सक्राइबर्स उ हुजस्ट हुआ है एडमीचन लेने वाला यह जो भी फाम कर रहा है अब भी फाम पास आउट हो चुगा है तो जो भी फाम करने वाला है तो प्लीज आप आगे चलके इसको करियर ऐसा करियर चूज करो बढ़ हां डे वन से लग जाओ करने के लिए क्योंकि बहुत इंट्र नहीं आ रहा है जैसे मैंने आपको बदाया जहां इंट्रस नहीं वहां आपको जाना नहीं तो छोड़ देते हैं फामसी कर लेते हैं कुछ और अगर आप मेरे इस्ट्रग्राम पर नहीं जुड़े हो तो प्लीज जाओ जाके फॉलो करो वहां मैं डेली अप्ट देते रहत हैंरे कर रहां मैं क्या कर रहा हूं तोलट को क्या करना चाहले उपनी करेयर से कईक्राइआ साथ हैर कोलिज अगर आप हो तो इंजोई करो कोलेज लाइफ और पढ़ो बै। वर नहीं कर देसार विडेयो नहीं चैनल के साथी और तब तर लिए बाबै टेक केयर और उन काम आएटे या कुछ और बबाए